C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय पंद्रह, पृष्ठ संख्या 241 से लेकर पृष्ठ संख्या दो सौ अट्ठावन तक। आइए सुनते हैं अध्याय पंद्रह, आलेखों से परिचय। पृष्ठ संख्या 241 पंद्रह दशमलव एक, भूमिका। क्या आपने समाचार पत्रों, दूरदर्शन, मैगजीन, पुस्तकों आदि में आलेख देखे हैं? आलेखों का उद्देश्य संख्यात्मक तथ्यों को चित्रों द्वारा समझाना है, जिससे वो शीघ्र, आसानी व स्पष्टता से समझे जा सकें। इस प्रकार आलेख एकत्रित आंकड़ों का चित्रों द्वारा प्रदर्शन है। आंकड़ों को तालिका द्वारा भी प्रस्तुत किया जा सकता है। अपितु आलेखों द्वारा प्रदर्शन समझने में बहुत आसान होता है। आंकड़ों का रुझान या उनकी तुलना समझाने के लिए तो ये बहुत ही उपयुक्त होते हैं। हम अब तक अनेक प्रकार के आलेख समझ चुके हैं। आइए उनको याद कर लें। पंद्रह दशमलव एक दशमलव एक एक दंड आलेख। एक दंड आलेख विभिन्न श्रेणियों के बीच की तुलना करने के काम आता है। इसमें दो या अधिक समांतर व ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज दंड या आयत होते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक में दंड आलेख अनु द्वारा तीन सत्रीय परीक्षाओं के गणित में प्राप्तांकों को दर्शाता है। यह आपको उसके प्रदर्शन की तुलना आसानी से करने में सहायता करता है। हम कह सकते हैं कि उसकी प्रगति अच्छी है। आकृति पंद्रह दशमलव एक। यहाँ पर बाईं ओर गणित में प्राप्तांक 10 से 50 तक लिखे हैं। नीचे अवधि लिखी है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट में 25, सेकंड में 30 और थर्ड में 45 अंक हैं। पृष्ठ संख्या 242। दंड आलेखों में दोहरे दंड भी हो सकते हैं, जैसे आकृति 15.2 में। यह आलेख किन्हीं दो दिनों में विभिन्न प्रकार के फलों की बिक्री रुपए में का तुलनात्मक विवरण है। आकृति 15.2 तथा आकृति 15.1 में क्या अंतर है? अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। आकृति 15.2।
इस आकृति में गहरा स्लेटी रंग सोमवार दर्शाता है, हल्का स्लेटी रंग मंगलवार दर्शाता है। नीचे फलों के नाम लिखे हैं, आम, सेब, संतरे, पपीता, केले। दाईं ओर बिक्री किलोग्राम में लिखी है, जो शून्य से चालीस तक है। हम इससे यह समझते हैं कि आम सोमवार को साढ़े सत्रह किलोग्राम और मंगलवार को साढ़े बाईस किलोग्राम बिके। सेब सोमवार को साढ़े सात किलोग्राम और मंगलवार को दस किलोग्राम बिके। संतरे सोमवार को साढ़े सत्ताईस किलोग्राम और मंगलवार को पैंतीस किलोग्राम बिके। पपीता सोमवार और मंगलवार को साढ़े बाईस किलोग्राम बिका। केले सोमवार को साढ़े बत्तीस किलोग्राम और मंगलवार को साढ़े सत्ताईस किलोग्राम बिके। पंद्रह दशमलव एक दशमलव दो वृत्त चित्र, वृत्त आलेख या पाई ग्राफ। एक वृत्त आलेख किसी एक संपूर्ण के विभिन्न भागों की तुलना करने के लिए प्रयोग किया जाता है। वृत्त एक संपूर्ण को दर्शाता है। आकृति पंद्रह दशमलव तीन एक वृत्त आलेख है। यह दूरदर्शन के विभिन्न चैनलों के दर्शकों की प्रतिशतता दर्शाता है। आकृति पंद्रह दशमलव तीन यहाँ पर एक वृत्त चित्र बना है, जो दर्शाता है कि मनोरंजन 50 प्रतिशत है, खेल 25 प्रतिशत, समाचार 15 प्रतिशत, सूचनात्मक 10 प्रतिशत। पृष्ठ संख्या दो सौ तिरतालीस, पंद्रह दशमलव एक दशमलव तीन, आयत चित्र। एक आयत चित्र एक दंड आलेख जैसा ही होता है, जो दो आंकड़ों को अंतराल में दर्शाता है। इसमें अंतरालों को संलग्न दंडों द्वारा दिखाया जाता है। आकृति पंद्रह दशमलव चार में आयत चित्र एक क्षेत्र के 40 व्यक्तियों के भारों किलोग्राम में का बंटन दर्शाता है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है भार किलोग्राम में 40 से 45, 45 से 50, 50 से 55, 55 से 60, 60 से 65। दूसरी पंक्ति है व्यक्तियों की संख्या चार, बारह, तेरह, छह, सोलह, पाँच।
आकृति पंद्रह दशमलव चार। बाईं ओर व्यक्तियों की संख्या शून्य से चौदह तक लिखी है। नीचे भार किलोग्राम में शून्य से सत्तर तक लिखा है। शून्य से चालीस के बीच में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। यह आयत चित्र सारणी में दी गई सूचना को दर्शाता है। आकृति पंद्रह दशमलव चार में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा प्रयोग की गई है, जो यह बताती है कि क्षैतिज अक्ष पर हमने शून्य से तीस तक की संख्याएँ नहीं दिखाई हैं। ध्यान दीजिए, दंडों के बीच कोई रिक्त स्थान नहीं है, क्योंकि अंतरालों के बीच भी कोई अंतर नहीं है। आप इस आयत चित्र से क्या सूचनाएँ प्राप्त करते हैं, उनकी एक सूची बनाइए। पंद्रह दशमलव एक दशमलव चार, रेखा आलेख। एक रेखा आलेख ऐसे आंकड़े प्रस्तुत करता है जो समय के साथ-साथ लगातार बदलते रहते हैं। जब रेणु बीमार पड़ी, तब उसके डॉक्टर ने चार-चार घंटे बाद उसके शारीरिक तापमान का रिकॉर्ड बनाया। यह एक आलेख के रूप में था। आकृति पंद्रह दशमलव पाँच व पंद्रह दशमलव छह में देखें। हम इसे समय तापमान का आलेख कह सकते हैं। यह निम्न तालिका में दिए गए आंकड़ों का चित्र रूप में प्रदर्शन है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है समय छह बजे प्रातः, दस बजे प्रातः, दो बजे दोपहर, छह बजे सायं। दूसरी पंक्ति है तापमान डिग्री सेल्सियस में सैंतीस, चालीस, अड़तीस, पैंतीस। पृष्ठ संख्या दो सौ चवालीस। आकृति पंद्रह दशमलव पाँच। इस आकृति में बाईं ओर तापमान डिग्री सेल्सियस में दिया गया है, जो 30 से लेकर 42 तक है। 30 से पहले एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। नीचे समय दिया गया है, जो 6 प्रातः से लेकर 6 सायं तक है। हर आंकड़े को वर्गांकित कागज़ पर एक बिंदु द्वारा अंकित किया गया है। आकृति पंद्रह दशमलव छह। बाद में बिंदुओं को रेखा खंडों से मिला दिया गया है। परिणाम यह रेखा आलेख है।
क्षैतिज रेखा, जिसे एक्स अक्ष भी कहते हैं, वे समय दिखाती है जब जब तापमान लिया गया। ऊर्ध्वाधर रेखा, जिसे वाई अक्ष भी कहते हैं, पर क्या दिखाया गया है? यह आलेख आपको क्या-क्या बताता है? उदाहरण के लिए आप इसमें तापमान के प्रारूप देख सकते हैं। 10 बजे प्रातः अधिक था, फिर 6 बजे साय तक घटता गया। ध्यान दीजिए 6 बजे प्रातः और 10 बजे प्रातः के बीच तापमान 3 डिग्री सेल्सियस यानी 40 डिग्री सेल्सियस घटा 37 डिग्री सेल्सियस बढ़ा। 10 बजे प्रातः तापमान नहीं पढ़ा गया, फिर भी आलेख देखकर लगता है कि यह 37 डिग्री सेल्सियस से अधिक था। कैसे? उदाहरण एक। दिया गया आलेख आकृति 15.7 वर्ष 2007 में दो बल्लेबाजों ए तथा बी द्वारा खेले गए 10 मैचों में बनाए गए रनों को प्रदर्शित करता है। आलेख का अध्ययन कीजिए और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, दोनों अक्ष रेखाओं पर क्या-क्या सूचना दी गई है? दो, कौन सी रेखा बल्लेबाज ए द्वारा बनाए गए रन प्रदर्शित करती है? तीन, वर्ष 2007 में क्या किसी मैच में दोनों बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए रन समान थे? यदि हाँ, तो किस मैच में? चार, दोनों बल्लेबाजों में कौन अधिक स्थिर है? आपने यह निर्णय कैसे लिया? हल एक, क्षैतिज अक्ष या एक्स अक्ष वर्ष 2007 में खेले गए मैचों की संख्या प्रकट करती है। ऊर्ध्वाधर अक्ष या वाई अक्ष प्रत्येक मैच में बनाए गए रनों की संख्या प्रकट करती है। दो, बिंदु युक्त रेखा ए बल्लेबाज द्वारा बनाए गए रनों को दर्शाती है, जैसा आलेख के ऊपर संकेत भी है। तीन, चौथे मैच के दौरान दोनों ने एक समान 60 रन बनाए। यह उस बिंदु से पता चलता है जहाँ पर दोनों रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं। चार, बल्लेबाज ए के आलेख में एक ऊँचा शिखर है तथा अनेक नीची घाटियाँ। वह रन बनाने में स्थिर नहीं है, जबकि दूसरी ओर बल्लेबाज बी ने कभी 40 से कम रन नहीं बनाए, यद्यपि उसने 20 से 115 के मुकाबले अधिकतम 100 ही रन बनाए। ए ने दो मैचों में शून्य रन ही बनाए तथा कुल पाँच मैचों में 40 से कम।
क्योंकि ए द्वारा बनाए गए रनों में अधिक उतार चढ़ाव हैं, अतः बी ही एक विश्वसनीय व स्थिर बल्लेबाज है। आकृति पंद्रह दशमलव सात, एक्स अक्ष मैच दर्शाता है एक से लेकर दस तक, वाई अक्ष बनाए गए रन दर्शाता है शून्य से लेकर 120 तक। बल्लेबाज ए के रन बिंदुओं वाली रेखा के द्वारा दर्शाए गए हैं। बल्लेबाज बी के रन सीधी रेखा के द्वारा दर्शाए गए हैं। पहले मैच में बल्लेबाज ए ने 20 रन बनाए, बल्लेबाज बी ने 60। दूसरे मैच में बल्लेबाज ए ने 115 बनाए और बल्लेबाज बी ने 40 रन। तीसरे मैच में बल्लेबाज ए ने शून्य रन बनाए और बल्लेबाज बी ने 50 रन। चौथे मैच में बल्लेबाज ए और बी ने 60 रन बनाए। पाँचवें मैच में बल्लेबाज ए ने 20 रन बनाए और बल्लेबाज बी ने 45 रन। छठे मैच में बल्लेबाज ए ने 90 रन बनाए, बल्लेबाज बी ने 45। सातवें मैच में बल्लेबाज ए ने बनाए 40 रन और बल्लेबाज बी ने बनाए 100 रन। आठवें मैच में बल्लेबाज ए ने बनाए 75 रन और बल्लेबाज बी ने बनाए 60 रन। नौवें मैच में बल्लेबाज ए ने शून्य रन बनाए और बल्लेबाज बी ने 50 रन बनाए। दसवें मैच में बल्लेबाज ए ने 45 रन बनाए और बल्लेबाज बी ने 55 रन बनाए। उदाहरण दो, एक कार एक शहर पी से दूसरे शहर क्यू की ओर जा रही है, जो एक दूसरे से साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूरी पर हैं। दिया गया आलेख आकृति पंद्रह दशमलव आठ में विभिन्न समयों पर कार की पी शहर से दूरियाँ दर्शाता है। आलेख अध्ययन कर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आकृति पंद्रह दशमलव आठ, एक्स अक्ष पर समय लिखा है शून्य से तीन साय तक, वाई अक्ष पर पी से दूरी लिखी है किलोमीटर में शून्य से साढ़े तीन सौ तक। एक्स अक्ष में शून्य और आठ के बीच में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है।
प्रातः आठ पर किलोमीटर शून्य है, प्रातः नौ पर पचास किलोमीटर, प्रातः दस पर डेढ़ सौ किलोमीटर, प्रातः ग्यारह और दोपहर बारह पर दो सौ किलोमीटर और दोपहर दो बजे साढ़े तीन सौ किलोमीटर। एक, दोनों अक्षों पर क्या-क्या दर्शाया गया है? दो, कार ने किस समय और कहाँ से यात्रा आरंभ की? तीन, पहले घंटे में कार कितनी दूर चली? चार, दूसरे घंटे तथा तीसरे घंटे में कार ने कितनी कितनी दूरियाँ तय की? पाँच, क्या पहले तीन घंटों में कार की चाल समान थी? आपने कैसे जाना? छह, क्या कार कभी किसी स्थान पर रुकी? अपने उत्तर के लिए तर्क भी दीजिए। सात, कार शहर क्यू पर किस समय पहुँची? हल एक, क्षैतिज यानी एक्स अक्ष समय दर्शाता है, ऊर्ध्वाधर यानी वाई अक्ष पी शहर से कार की दूरियाँ दर्शाता है। दो, कार आठ बजे प्रातः शहर पी से चली। पृष्ठ संख्या 246। तीन, कार ने पहले घंटे में 50 किलोमीटर की दूरी तय की। आप यह समझ सकते हैं कि कार प्रातः आठ बजे शहर पी से चली और प्रातः नौ बजे आलेख के अनुसार 50 किलोमीटर की दूरी पर थी। अतः प्रातः आठ और नौ बजे के बीच एक घंटे में कार ने 50 किलोमीटर दूरी तय की। चार, ए, कार ने दूसरे घंटे प्रातः नौ बजे से दस बजे में 100 किलोमीटर दूरी डेढ़ सौ घटा पचास तय की। बी, कार ने तीसरे घंटे में यानी प्रातः दस बजे से ग्यारह बजे में 50 किलोमीटर की दूरी यानी 200 घटा डेढ़ सौ तय की। पाँच, प्रश्न तीन व चार के उत्तरों से पता चलता है कि कार की चाल सदैव समान नहीं थी। आलेख यह भी दर्शाता है कि चाल किस प्रकार बदली। छह, आलेख में हम समझते हैं कि कार प्रातः 11 बजे और 12 बजे भी शहर पी से 200 किलोमीटर दूर थी। इस अंतराल में तय की गई दूरी एक क्षैतिज रेखाखंड है जो इस तथ्य की पुष्टि करता है। सात, दो बजे दोपहर कार क्यू शहर पहुँची।
प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक एक। निम्न आलेख किसी अस्पताल में एक रोगी का प्रति घंटे लिया गया तापमान दर्शाता है। ए, रोगी का तापमान एक बजे दोपहर क्या था? बी, रोगी का तापमान 48.5 डिग्री सेल्सियस कब था? सी, इस पूरे अंतराल में रोगी का तापमान दो बार एक समान ही था। ये दो समय क्या-क्या थे? डी, डेढ़ बजे दोपहर रोगी का तापमान क्या था? इस निष्कर्ष पर आप कैसे पहुँचे? ई, किन अंतरालों में रोगी का तापमान बढ़ने का रुझान दर्शाता है? यहाँ पर एक लेखा चित्र बना है। एक्स अक्ष समय दर्शाता है नौ प्रातः से लेकर तीन साय तक। वाई अक्ष तापमान डिग्री सेल्सियस में दर्शाता है चौंतीस से लेकर उनतालीस तक। चौंतीस से पहले एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा बनी है। तापमान नौ प्रातः साढ़े पैंतीस डिग्री सेल्सियस, दस प्रातः छत्तीस डिग्री सेल्सियस, ग्यारह प्रातः उनतालीस डिग्री सेल्सियस, बारह दोपहर साढ़े अड़तीस डिग्री सेल्सियस, एक दोपहर साढ़े छत्तीस डिग्री सेल्सियस, दो दोपहर साढ़े छत्तीस डिग्री सेल्सियस, तीन साय सैंतीस डिग्री सेल्सियस है। दो, एक निर्माता कंपनी की विभिन्न वर्षों में की गई बिक्री निम्न आलेख द्वारा दर्शाई गई है। ए, एक, वर्ष 2002 में, दो, वर्ष 2006 में कितनी बिक्री थी? बी, एक, वर्ष 2003 में, दो, वर्ष 2005 में कितनी बिक्री थी? पृष्ठ संख्या दो सौ सैंतालीस। सी, वर्ष 2002 तथा वर्ष 2006 की बिक्रियों में कितना अंतर है? डी, किस अंतराल में बिक्रियों का यह अंतर सबसे अधिक था? यहाँ पर एक आयत चित्र बना हुआ है। वाई अक्ष पर बिक्री करोड़ रुपए में लिखी है। यह शून्य से लेकर बारह तक दी गई है। एक्स अक्ष पर वर्ष लिखे गए हैं। यह 2002 से 2006 तक दिए गए हैं।
2002 में चार करोड़ की बिक्री हुई 2003 में सात करोड़ की 2004 में छह करोड़ की 2005 में 10 करोड़ की और 2006 में 8 करोड़ की बिक्री हुई। तीन, वनस्पति विज्ञान के एक प्रयोग में समान प्रयोगशाला परिस्थितियों में दो पौधे ए तथा बी उगाए गए। तीन सप्ताहों तक उनकी ऊंचाइयों को हर सप्ताह के अंत में मापा गया। परिणामों को निम्न आलेख में दर्शाया गया है। यहाँ पर एक आयत चित्र बना हुआ है। Y अक्ष पर ऊंचाई सेंटीमीटर में दी गई है। यह शून्य से लेकर चौदह तक दी गई है। X अक्ष पर सप्ताह दिए गए हैं। यह प्रारंभ से लेकर तीन तक दिए गए हैं। बिंदुओं वाली रेखा पौधा ए के लिए बनाई गई है और सीधी रेखा पौधा बी के लिए बनाई गई है। प्रारंभ में दोनों पौधों की ऊंचाई बराबर है। पहले सप्ताह के अंत में पौधा ए दो सेंटीमीटर का है और पौधा बी एक सेंटीमीटर का है। दूसरे सप्ताह के अंत में दोनों पौधे सात सेंटीमीटर के हैं। तीसरे सप्ताह के अंत में पौधा ए नौ सेंटीमीटर का है और पौधा बी दस सेंटीमीटर का है। ए एक, दो सप्ताह बाद, दो, तीन सप्ताह बाद पौधे ए की ऊंचाई कितनी थी? बी एक, दो सप्ताह बाद, दो, तीन सप्ताह बाद पौधे बी की ऊंचाई कितनी थी? सी तीसरे सप्ताह में पौधे ए की ऊंचाई कितनी बढ़ी? डी दूसरे सप्ताह के अंत से तीसरे सप्ताह के अंत तक पौधे बी की ऊंचाई कितनी बढ़ी? पृष्ठ संख्या 248 ई किस सप्ताह में पौधे ए की ऊंचाई सबसे अधिक बढ़ी? एफ किस सप्ताह में पौधे बी की ऊंचाई सबसे कम बढ़ी? जी क्या किसी सप्ताह में दोनों पौधों की ऊंचाई समान थी? पहचानिए। चार, निम्न आलेख किसी सप्ताह के प्रत्येक दिन के लिए पूर्वानुमानित तापमान तथा वास्तविक तापमान दर्शाता है।
ए, किस दिन पूर्वानुमानित तापमान व वास्तविक तापमान समान था? बी, सप्ताह में पूर्वानुमानित अधिकतम तापमान क्या था? सी, सप्ताह में वास्तविक न्यूनतम तापमान क्या था? डी, किस दिन वास्तविक तापमान व पूर्वानुमानित तापमान में अंतर सर्वाधिक था? यहाँ पर एक आयत चित्र बना हुआ है। Y अक्ष पर तापमान डिग्री सेल्सियस में दिया गया है। यह शून्य से लेकर 35 तक दिया गया है। X अक्ष पर दिन लिखे हैं। यह सोमवार से लेकर रविवार तक हैं। बिंदुओं वाली रेखा पूर्वानुमानित दर्शाती है, सीधी रेखा वास्तविक दर्शाती है। सोमवार के दिन पूर्वानुमानित तापमान 15 डिग्री है और वास्तविक तापमान साढ़े सत्रह डिग्री है। मंगलवार को पूर्वानुमानित और वास्तविक तापमान दोनों 20 डिग्री हैं। बुधवार को पूर्वानुमानित तापमान 25 डिग्री है और वास्तविक तापमान 30 डिग्री है। बृहस्पतिवार को पूर्वानुमानित तापमान साढ़े बाईस डिग्री है और वास्तविक तापमान 15 डिग्री है। शुक्रवार को पूर्वानुमानित और वास्तविक तापमान दोनों 15 डिग्री हैं। शनिवार के दिन पूर्वानुमानित तापमान 30 डिग्री है और वास्तविक तापमान 25 डिग्री है। रविवार के दिन पूर्वानुमानित और वास्तविक तापमान दोनों बराबर हैं और 35 डिग्री सेल्सियस हैं। पाँच, निम्न तालिका प्रयोग कर एक रैखिक आलेख बनाइए। ए, विभिन्न वर्षों में किसी पर्वतीय नगर में हिमपात के दिनों की संख्या। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है वर्ष 2003, 2004, 2005, 2006। दूसरी पंक्ति है दिन 8, 10, 5, 12। बी, विभिन्न वर्षों में एक गाँव में पुरुषों व स्त्रियों की संख्या हजारों में।
यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में पाँच स्तंभ और दो पंक्तियाँ हैं। स्तंभ वर्षों को दर्शाते हैं और इस प्रकार हैं। 2003, 2004, 2005, 2006, 2007। पहली पंक्ति है पुरुषों की संख्या 12, 12.5, 13, 13.2, 13.5। दूसरी पंक्ति है स्त्रियों की संख्या 11.3, 11.9, 13, 13.6, 12.8। पृष्ठ संख्या दो सौ उनचास। छह। एक डाकिया किसी नगर के पास ही स्थित एक उपनगर में एक व्यापारी को पार्सल पहुँचाने के लिए साइकिल पर जाता है। विभिन्न समयों पर नगर से उसकी दूरियाँ निम्न आलेख द्वारा दर्शाई गई हैं। एक, एक्स अक्ष पर समय दर्शाने के लिए क्या पैमाना प्रयोग किया गया है? बी, उसने पूरी यात्रा के लिए कितना समय लिया? सी, व्यापारी के स्थान की नगर से दूरी कितनी है? डी, क्या डाकिया रास्ते में कहीं रुका? विवरण कीजिए। ई, किस अंतराल में उसकी चाल सबसे अधिक थी? यहाँ पर एक आयत चित्र दिया गया है। वाई अक्ष पर दूरी किलोमीटर में दर्शाई गई है। यह शून्य से लेकर 22 तक है। एक्स अक्ष पर समय दर्शाया गया है। यह 8 बजे प्रातः से लेकर 12 बजे दोपहर तक है। 8 बजे प्रातः दूरी शून्य किलोमीटर है। 9 बजे प्रातः दूरी 10 किलोमीटर है। 10 बजे प्रातः दूरी 16 किलोमीटर है। साढ़े दस बजे प्रातः दूरी 16 किलोमीटर है और साढ़े ग्यारह बजे प्रातः दूरी 22 किलोमीटर है। सात। निम्न आलेखों में कौन-कौन से आलेख समय व तापमान के बीच संभव हैं? तर्क के साथ अपने उत्तर दीजिए। एक, जितनी तेज़ी से तापमान बढ़ता है, उतनी तेज़ी से समय बढ़ता है। दो, जितनी तेज़ी से तापमान घटता है, उतनी तेज़ी से समय घटता है। तीन, समय नहीं बढ़ रहा है, पर तापमान बढ़ता जा रहा है। चार।
तापमान नहीं बढ़ रहा है, पर समय बढ़ता जा रहा है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर, आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक, बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक, विकास सांगवान, निर्माण सहयोग, रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण, विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.